नमस्कार मेंना नाम है गौरव और आप देख रहे हैं TV24 Network हम सभी को पता है कि संदीप लामी चाने को लेकर लगातार अलग अलग रिपोर्ट सामने आ रही थी कि क्या उनको विजा मिलेगा, क्या उनको विजा नहीं मिलेगा, क्या वो वर्ड कप खेलेंगे या फिर वर्ड कप नहीं खेलेंगे, अब उस चीज़ को लेकर एक बहुत बड़ा अपडेट सामने आया है और ये शायद नेपाल फैंस को पूरी तरीके से निराश कर देगा नेपाल क्रिकेट के लिए भी एक ये बहुत बड़ा जटका है संदीप लामी चाने वर्ड कप नहीं जा पाएंगे अब सारी चीज़ आपको विस्तार से बताते हैं कि करके क्या अखिर हुआ क्या हम सभी को पता है कि संदीप लामी चाने जेल से बरी हो गए थे मतलब उस आरोपों से बरी हो गए थे जो भी उन पर लगाए गए थे वो पूरी तरीके से इलूसेंट पाए गए थे निर्दोश पाए गए थे उसके बाद नेपाल ने तुरंट उनको वर्ड कप टीम में चुन लिया लेकिन इसके बाद जब वो वीजा के लिए गया तो यूस एमबसी ने मना कर दिया और इसके पहले 2019 ने भी यूस एमबसी उनको वीजा के लिए मना कर चुकी थी और यहाँ पर जब यह हुआ तब फिर नेपाल में एक हल्ला गुला हो गया नेपाल के फैंस सभी को पता है क क्रिकेट के लिए पैशनेट है और जब उनको वीजा नहीं दिया गया तो नेपाल के फैंस जो हैं वो सड़क तक पर उताराए उन्होंने प्रदर्शन किया लाखों में लोगोंने मांच निकारा संदीप लामी चाने के वर्ल्ड कप जाने के लिए यूस एमबसी के बाहर धर ना दिया ये सारी की सारी चीज़े हुई इसके बाद नेपाल क्रिकेट के प्रेजिडेंट जो है उन्होंने जो अब अपनी गवर्मेंट से बात की थी उसके जरीए संदीप लामी चाने को कॉल आया और इंटर्व्यू के वाँपर बुलाया गया यूस एमबसी और सब में ना कोई रीजन बताया अगर आपको विजा ने देना है या क्यों नहीं दे रहें तो उसके पीछे कारण तो बताईए उन्होंने कोई कारण नहीं बताया संदीप लामी चाने को विजा नहीं दिया अब ये पहले बात तो नेपाल के लिए जटका है लेकिन ICC के लिए शर्मनाक है और यह मतलब एक जगत के लिए शर्मनाक है किस तरह से आप एक वर्लम टॉर्नमेंट खेलने जा रहे हैं बीस ती ब जारही दुनिया वर के लोग आ रहे है आप एक प्लेएर को विजा नहीं दोगे जो उस तेम का स्तार प्लेयर है जो दुनिया फर में खेल क्योंकि वो खेला हुआ है और वो जब इस टीम का स्टार प्लेयर है और जो भी एक्सपीरेंस भी लाता है बाहर से लेकिन वहीं नहीं होगा तो नेपाल के लिए बहुत बड़ा चटका है कि किस तरह से नेपाल प्रोजेशन करेगी यह अपने आप में सोचने वाली बात होग लेकिन जब वहाँ पर कोई किसी एक प्लेयर को वीजा ने दिया जा रहा पर्टिकुलर प्लेयर को तो फिर किस तरह से आप यह सोच सकते कि आप अमेरिका में क्रिकेट को ग्रो कर लोगे तो फिलाल के लिए आप बताईए आपके क्या रायस पर क्या ICC को इसके अगेंस जल्दी एक्शन लेना चाहिए और नेपाल पर कितना बड़ा प्रभाव पढ़ने वाला इस चीज़ का जो भी लगता है आपको जल्दी एंदी कॉमेंट करकर बताईए